हमारे पास Vivo Y100 इतने सुम में लॉंच के सुम समझते ना मतलब पता ही नहीं चला कब लॉंच किया तो पता ही नहीं चल रहा है यह बिक रहा है बट हमारे पास आगया है फोन तो लॉंच हो गया है फटावर्स अन्बोक्स करते हैं इस स्पेसिपेशन बताते हैं फोन 25,000 रु बोक्स करते देन आपको बताते हैं यहां साम इसको सील ब्रेक कर लेते बॉक्स पेकेशिंग अच्छी है इसमें कोई डाउट नहीं है वही कॉस्टिंग लेते हैं ज्यादा तो क्वालिटी भी देते बॉक्स सबसे पहले आपको यहां पर फोन रखा हुआ दिख जाएगा इसको रखते साइड में यहां पर आपको टांस्परेइंट बेंखकवर देखने को मिल जाएगा भी ת जीएदा बड़ा कट रूटर एडा यहां पर आपको चार्DER देखने मिल जाएगा एक आपको तो पर यहां पर केल को मिल जाएगी और आपको सीम इическихटर सिम झाए वा है निटेकर फोन आ चुका है हाथ में इसको बात करें तो आपको यहां पर ऐक बात करें ऑद सेवन पुइंड गांट वने में तो यहां पर आप देख सकते हो फ्लैटे जैसे फोड़ा सा फोन मोटा लगे का हल्का सा जैसे वीवो का उसजनली बनी बट्ट वने इंटी और क्राम का वेट है इसका तो ज्यादा वेट भी नहीं है और ज्यादा मोटा नहीं ठीक ठाक सा एवरेज है साइस का कॉंपेक्ट है नीचे के अगर बात करें तो आपको चार्जिंग पोर मिल जाएगा हैटफोन जेक सबसे अच्छी बात यहां पर दिया हुआ है माइक मिल सकते हो और राइट साइड के अगर बात करें तो अनोफ बटन वोल्यूम बटन बस इतने इसका अवर लुक है यहां पर आपको एक एमोलेट डिस्प्ले मिलेगी इन डिस्प्ले फिंगर्पिंट वाला है भई पता नहीं अनलोग क्यो नहीं हो रहा हां 6.43 इंचेस का आपक लुक बड़ा नहीं है वीव अभी भाई वोटर ड्रॉब डिस्प्ले दे रहा है यहां पर आप देख सकते हो 25,000 रुपय का फोन है तो वोटर ड्रॉब उतना खास रगता नहीं है पंच होल होता तो ज्यादा बेटर लगता और जो इसकी ब्राइटनेस है वह फिक ब्राइ 85 परसेंट व डिस्पले मिलेगी बाकि आपको इसमें बेजल सही मिलना है कैमरे के अगर बात करें तो बेक केमरे का में 64 है दो मैजा पिक्सल मोनो लैंस दो मेघापिक्सल मेक्रोलेंस और सेलफी की बात करें तो यहां भी इन्होंने कम कर दिया है 16 मेगा पिक्सल हलांकि वी यह करने बहुत मज़ाता पिता तो यह आता है फोन एंडर 13 के साथ यहां पर आप होल्डेंट प्रेस करेंगे तो इसका कलर वगरे भी चेंज होंगे और यह आता है फंटच ओस थाइंग साथ तो भाई लेटेस्ट है अप्ग्रेड़ेड़े एट जीबी रेम और एट जीबी चारहजार इमेज बैटरी मतलब 4-500 बैटरी और करीब करीब वन डेका बेटरी वेकाब आपको देखने को मिल जाए चारजिंग की बात करें तो 44 वोट का आपको फ्लेश चारजर मिल रहा है जो आपके फोन को करीब करीब 40 मिनित में फूल चार्ज कर देगा साउंड की बा बाकि तो ठीट आगे camera की बात करें तो यहां पर आपको भी वीडियो में 4K का option भी मिल जाता यह एक अच्छी चीज़ है 4K लेकिन 4K 30fps लेगा 1080p आप 60fps भी run कर सकते हैं OS दिया है तो हम लोग video quality भी देखेंगे photo quality भी देखेंगे और portrait में भी आपको अलग-अलग filter यहां पर देखने को मिल जाएंगे जैसे star hearts यह सारे मैं ट्राय करता हूं सेंपल आपके स्क्रीन पर आप एंजोई करो सेंपल हमने ले लिए camera कि यह वाला सेंपल आप देखो 64 Megapixel का है इसमें जब जूम आप करते हो तो इतनी इनफ डिटेल है आप चीज़े पढ़ सकते हो और भी हमने सेंपल लिए यहां पर यह 2x का photo यह वाला देखो भी यहां बहुत जादी महां यहां पर जूम का नहीं बोलना आप जूम पर क्वालिटी और यह वाला सेंपल भी आप देखो यह 2x का है बढ़ यहां अगेंज लाइट था तो उतना अच्छा नहीं आया यहां पर आप देखोगे clarity और object detection का जो इसका capacity है वह अच्छा है यहां पर कु करूँ वह detail की बात करूँ तो कुछ इस तरह से आप देख सकते हो face वागेरा पे कुछ और भी हमने सेंपल यह 2x का photo है यह हमने कुछ और फोटो लिए यह भी अच्छा रहे है वही detail वागेरा इसमें काफी सही है नो डाउट ठीक है एक हां एक बात यह है कि अलग सा आपको तकड़ी है नो डाउट और edge detection भी इसका सही है कोई issue नहीं आया मुझे यहां पर हमने और सेंपल्स लिए पोट्रेट में अलगलग filter ट्राय किये जो पीछे बेग्राउंड में हार्ट वगेरा बन जाता है इसमें देख सकते हैं फ्लेयर्स के थू यहां पर कुछ और भी अल अलग अलग आपको पोट्रेट फिल्टर मिलते हैं जो आपको अलग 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 यहां पर शेप बनागा देंगे हाट का बटरफ्लाय का और कुछ इस तरह की डीटेल यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी पोट्रेट नो डाउट अच्छे यहां पर कुछ और हमने सें इन टोन पर बाकि आप देख सकते हैं अब बहुत सारे लिए अच्छा अच्छा सेंपल आया पोट्रेट भी यहां पर तगड़े निकल कर आया वही पोट्रेट तो वही शांदार है कमाल है आगे और मैं आपको सेंपल दिखाता हूँ अलग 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 अब देखें तो आपको बता दूं कि आज शिवरात्री के दिन मेंने शूट किया तो शी कि यहां पर तैयारी अगे रहा थी तो यहां पर मंदीर है यहां पर आप देख सकते हो वीडियो अगेरा प्रॉपर इसने वीडियो कॉलिटी लिए अच्छा यह 4K 30fps पे कम था फोटो बहुत कम फट रहे थे वीडियो में पिक्सल्स बहुत कम फट रहे थे बागी अच्छे से मेंटेन किया यह 4K 30fps का आपको रिकॉर्डिंग दिखा रहा हूं अभी यह वाला जो यह पॉर सोडी टैनेटी भी 60fps पे रिकॉर्ड हो रहा है यहां पर आप देख सक इस फोन में डाले हुई है और इन सब कॉप अनिस्टॉल भी कर सकते हो उसमें भी कोई डायूट नहीं है बट हां अगर बात करें प्राइस की 25 रुपे के लायक बिल्कुल भी नहीं लगा है फोन अगर केमरे की बात करें केमरा ठीक लगाए ओके-ओके 25 रुपे का इस फोन 25 रुपे की रेज में आपको और भी ऑप्शन मिल जाएंगे जैसे रियल में 10 प्रो प्लास है और भी काफी सारे ऑप्शन 25 रुपे वह आप देख सकते हो कि यह 25 र के लायक बिल्कुल नहीं लगा है में तरफ से रिकमेंड नहीं है थैंगी सो मच फोचिंग मिलता आप से नेक्स वीडियो में